अगर आपके बच्चे सब्जियाँ नहीं खाते हैं और आप उनको सब्जियाँ खिलाना चाहते हैं तो आज की इस रेसिपी को देखकर आप इसको ज़रूर ट्राई करें। इसमें मैंने बहुत सारी सब्जियों का इस्तेमाल किया है और ये बहुत बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। बच्चों का lunchbox हो या हो मॉर्निंग breakfast, हर टाइम के लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी है ये।
तो चलिए साथ में मिलके आज की स्पेशल रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
यहाँ पर लिया है मैंने एक बाउल में दो कप गेहूँ का आटा, साथ ही साथ इसमें डालेंगे एक कप खट्टा दही। ध्यान रखें दही थोड़ा खट्टा ही लें। दोनों को पहले हमें अच्छे से मिला लेना है और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और हमें पतला सा बैटर तैयार करना है। बहुत थिक नहीं रखना है इसको, थोड़ा सा पतला ही रखना है, जिससे कि जब हम इसको अच्छे से पोर करें तो प्रॉपर तरीके से ये पोर हो जाए। ये हमारा बैटर बन के तैयार हो गया है। इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना वो भी एकदम परफेक्ट आ गई है। तो अब मैं थोड़ी सी सब्जियां डाल रही हूँ, जैसे कि कद्दूकस की हुई पत्ता गोभी, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, कद्दूकस की हुई शिमला मिर्च, कटा हुआ टमाटर, आप चाहे तो उसमें गाजर मटर भी ऐड कर सकते हैं। डालेंगे थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा धनिया पाउडर, साथ ही साथ डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च। मिर्च आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। सारी चीज़ों को हमें आपस में अच्छे से मिला लेना है। तो हम तब तक मिक्स करेंगे जब तक ये जो चीज़ें हैं अच्छे से बैटर में ना मिल जाएं। अब हमारा फाइनल बैटर बनके तैयार हुआ है सब्जी मिलाने के बाद। चलिए अब हम दूसरे प्रोसेस की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर मैंने गैस पे एक पैन रखा है, यानी कि तवा रखा है और ये गर्म हो चुका है। तो इसको हम थोड़ा सा तेल से ग्रीस कर लेते हैं। ये जो आज हम नाश्ता बना रहे हैं इसमें तेल ज़्यादा नहीं लगता है, मात्र एक चम्मच तेल में बहुत सारा नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। पैन को ग्रीस करने के बाद इसके ऊपर हम दो से तीन चम्मच बैटर भर के डालेंगे और बैटर को हमें अच्छे से फैला देना है। बहुत ज़्यादा इसको मोटा नहीं रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा इसको पतला रखना है। फैलाने के बाद गैस को हम लो करेंगे और लो फ्लेम पे इसको हम नीचे से सिकने देंगे। ये यहाँ पर नीचे से सिक चुका है तो इसको मैं ऐसे पलट देती हूँ और पलटने के बाद दूसरी तरफ भी मैं ऐसे ही दो से तीन मिनट तक इसको सेकूंगी। आप देख सकते हैं इसका जो कलर है एकदम प्रॉपर आ गया है। ये हमारा genhu ke aate ka nashta बनके तैयार हो गया है। इसको निकाल कर मैं एक प्लेट में रख लूँगी। यहाँ पर मैंने ये नाश्ता बना के रखा हुआ है प्लेट में। सर्व किया है मैंने टमाटो केचप और थोड़ी सी हरी चटनी के साथ। आप इस नाश्ते को बनाकर बच्चों को lunchbox में दे सकते हैं। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए तो एकदम परफेक्ट रेसिपी है। आइडिया आज का कैसा लगा एक कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलना। इसी तरीके से अपना सपोर्ट बनाए रखना। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।